Hello friends, good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे और हम लोग भी अच्छे हैं। मेरा सारा काम हो गया था और हम नहा भी लिए थे। तो सुबह का बज रहा था शायद दस और मेरा देखिए चूड़ा दूध का नाश्ता हो रहा था और चीकू रानी कितना परेशान थी। Welcome है आपके अपने यूट्यूब चैनल में D Aradhana ki duniya में। और देखिए चीकू रानी कैसे परेशान कर रही थी, परेशान हो रही थी। उसको लग रहा था जब भी हम खाने बैठते हैं ऐसे ही करती है, हमको खाने सही से नहीं देती है और डरती भी है। हम बोल रहे थे चलो नीचे चलो नीचे तो देंगे, तो जा नहीं रही थी। अब देखिए नीचे आई, उसको लगा कि हमको देगी, बोली है कि नीचे जाओ तो देंगे, तो हम तो इसलिए नीचे किए क्योंकि वो परेशान ज़्यादा नहीं करेगी, क्योंकि एकदम पूरा सट जाती है। तो देखिए कैसे कैसे कर रही थी। जब तक हम खाते रहते हैं ना वो ऐसे ही करते रहती है, हर समय कभी भी हम खाना खाते ऐसे ही करती है, डरती भी है क्योंकि भगाते रहते खाते वक्त तो वो जानती है कि ऐसे ही करते रहेगी। तो ऐसे ही देखिए कैसे कैसे करते रहे। कुकुरानी साइड में सो रही है क्योंकि वो खाना खा ली है और ये सब भी सब खा लिए खाना, लेकिन फिर भी ये बच्ची है ना, छोटी है ना, वो लोग समझ जाती है, नहीं समझ पाती है। और पता नहीं इसको कितना भूख लगता है, दिन भर खाने के लिए ही पीछे पड़ी रहती है। तो थोड़ा सा शांत हुई है, लेकिन फिर भी वो थोड़ा डर जाती है, फिर वैसे ही करने लगती है, डर जाती है फिर वैसे ही करने लगती है। आज हम सुबह में नाश्ता नहीं बनाए थे, आज कुछ स्पेशल बनाने का मन था तो इसलिए आज नाश्ता नहीं बनाया और तो दूध चूड़ा खा रहे हैं। <laughs> डर रही है। तो मेरा दूध चूड़ा ख़त्म हो गया था और खा लिए थे। और ये देखिए, ये देख रही थी कटोरा कि क्या कर रही है। इसका बस चले ना तो मेरा पेट से निकाल ले खाना। उसके बाद नाश्ता करने के बाद, दूध चूड़ा खाने के बाद ये बाल झाड़ने लगे। तो बाल झाड़ने में भी ये क्या करती है ना कि मतलब कि ये कंघी और मेरा रबड़, मेरा रबड़ तो इसका लगता है कि जैसे कि अथी है, दो तीन दिन में मेरा एक रबड़ बाल से खींच ही लेती है और बर्बाद कर देती है। तो देखिए उसको उधर कुछ अथी था उसका खेलने वाला खिलौना, तो अपना लेके चिबाने लगी और हम बाल झाड़ने लगे। मेरा बाल आजकल ना बहुत ज़्यादा झड़ने लगा है क्योंकि इधर बहुत ज़्यादा वीकनेस हो गया और टेंशन के कारण तो बहुत ज़्यादा मेरा बाल झड़ रहा है। और, और मतलब मेरा सर भी बहुत दर्द करता है इधर, तो इसके कारण जब सर दर्द ज़्यादा दर्द होता है ना तो वो मेरा बाल बहुत ज़्यादा झड़ता है।
और हम होता है ना कि पहले हम पहले क्या होता था ना, एक दो डेढ़ दो साल पहले कि हम बाल में तेल ही नहीं लगाते थे, एक एक महीना तेल नहीं लगाते थे। और बहुत बार बार सर में मेरा बहुत बार चोट भी लगा है, तो तेल हमको पसंद नहीं है लगाना उतना। लेकिन इधर क्या होता है ना, बाल बहुत बड़ा बड़ा हो गया है और उसके बाद मेरा बाल इतना पतला है ना, इतना पतला है कि बहुत ज़्यादा उलझता है। कंडीशनर लगाने के बावजूद भी उलझता है क्योंकि बहुत ज़्यादा पतला बाल है। तो इसके कारण इस तरीके से हम चोटी बांध लेते हैं ताकि इसे कम उलझता है और मेरा सर थोड़ा सा कम दर्द करता है। अगर खुला बाल रखेंगे तो उसमें भी दर्द करता है। तो मेरा बाल चोटी बनाए। तो देखिए आज हम लाए थे मछली और मछली था 400 ग्राम रेहू। और लाने तो गए थे हम, ज़्यादा लाते, लेकिन क्या हुआ ना कि छोटा वाला मछली मिला ही नहीं। तो एक आदमी ले रहे थे तो उनको एक के जी लेना था और एक के जी चार सौ ग्राम का ही मछली था, तो हमको 400 ग्राम मिला, उनको एक के जी मिल गया। तो इस मसाले में ना, मसाला एक चम्मच डाल के हम मिला के इसको 10 मिनट के लिए रख देंगे। ये मसाले में मिला हुआ है मिर्ची, धनिया पाउडर, मिर्ची, धनिया, लहसुन, जीरा मिर्च और लहसुन और ये क्या बोलता है सरसों। ये मेरी मम्मी लोग इस तरीके से बनाती है मछली, तो ये हम डाले हैं। इस तरीके से अगर मसाला पीस के बनाएंगे ना तो एकदम इतना टेस्टी लगता है, इतना टेस्टी लगता है मतलब। आ, और जो बहुत से लोग बनाते हैं कि पाउडर से बनाते हैं, तो पाउडर का क्या होता है ना कि उतना स्वाद नहीं आता है। बन तो जाता है लेकिन देखने में अभी अच्छा लगेगा, लेकिन क्या होता है ना कि स्वाद नहीं आता है। तो उस समय हम इसमें तेल डालना भूल गए थे, तो अभी हम तेल एक चम्मच डाल दिए। उसके बाद देखिए मेरा दस मिनट हो गया था लगभग। तो उसके बाद हम अब बनाना स्टार्ट किए हैं। छः पीस है और चार सौ ग्राम छः पीस है, पीस बड़ा बड़ा है। तो देखिए हम कैसे मछली बनाते हैं। मम्मी लोग ऐसे बनाती थी मतलब, तो देख देखे हैं। और यहाँ हम बहुत कम ये सब बनाते हैं क्योंकि होता क्या है ना कि अकेले अच्छा नहीं लगता खाने में। तो लेकिन कभी-कभी होता है एक डेढ़ महीने हो जाता है तो हम कुछ लाते हैं बनाने के लिए। तो लगभग लगता है कि एक महीने से ज़्यादा हो गया था तो हम आज मछली लाए हैं। बीच में चिकन लाए थे, लेकिन चिकन थोड़ा सा आसान हो जाता है बनाने में और मछली थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन दोनों अच्छा लगता है हमको। तो देखिए मेरा मसाला मछली भुंजा रहा था। हम कम तेल में फ्राई कर रहे थे क्योंकि देसी स्टाइल में बना रहे हैं तो कम तेल में मम्मी लोग जैसे बनाती थी। तो अभी लोग भाभी, अभी तो भाभी लोग बनाती है तो मतलब वो पूरा एकदम तेल में छान देती है। तो इस तरीके से नहीं हम बना रहे हैं, मम्मी जैसे बनाती थी पहले।
तो मेरा भुंजा गया था, फ्राई हो गया था वो मछली। छः पीस है तो तीन तीन पीस। और ये क्या है ना, फ्राई पैन जो है ना एकदम पतला वाला है, पता नहीं क्या चीज़ का है, नॉन स्टिक भी नहीं है और अथी भी नहीं है, तो बहुत पतला वाला है। तो देखिए बहुत टाइम लग गया भूनने में हमको। क्या हो रहा था कि देखिए मेरा मछली भुंजा भी गया, पतला होने के कारण बहुत ज़्यादा टाइम लग गया हमको इसको इसमें भूनने के लिए, क्योंकि देखिए कुकुरानी और चिकुरानी भी परेशान है। <laughs> चिकुरानी को सेंट आता है ना तो उस परेशान रहती है। इसमें अभी हम सरसों का फ़ोरन और मिर्ची डालें, क्योंकि दो भुंजा हुआ हम मछली खाएं तो उसमें लगा कि तीता नहीं होने वाला, आ, मतलब आ, मिर्च कम है, तो इसलिए हम दो गो मिर्च डाल दिए, ताकि ये सब क्या होता है ना कि चिकन मटन अगर बनाते हैं या मछली बनाते हैं तो वो थोड़ा सा झालदार रहता है, थोड़ा सा तीखा रहता है तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसलिए दो गो और मिर्ची डालें, क्योंकि दो गो भूंजा हुआ हम खाएं तो वो मतलब ठीक लगा, लेकिन तीता ने हमको लगा कि जब ग्रेवी बनाएंगे तो ग्रेवी में तीता मतलब तीखा नहीं होगा, तो इसलिए दो गो मिर्ची डाल दिए। और ये उसमें भूनने में भी थोड़ा सा कम थी, क्या बोलता है, नमक डाले थे, तो इसमें नमक डाल दिए ताकि ग्रेवी में सही से नमक हो, बराबर नमक हो। ढाँक इसलिए देते हैं क्योंकि वो क्या होता है ना, पूरा मतलब तेल बाहर अथी होता है, तो इसलिए बार बार हम ढाँक दे रहे थे क्योंकि बाहर अथी नहीं हो, पूरा बर्तन गंदा हो जाता है पूरा, और क्या होता है ना कि चूल्हा भी गंदा हो जाता है। तो ढक देने से जल्दी भुंजा भी जाता है और अच्छा भी होता है। तो देखिए धीरे धीरे मेरा मछली भुंजा रहा था। और ये ना रेहू मछली था, जिंदा वाला जो होता है ना, क्योंकि यहाँ पे ना बहुत सारा डेली हम जाते हैं ना ये लोग के लिए कुछ मछली का तेल लाने के लिए, डेली नहीं दो दो से तीन दिन में हम जाते हैं मछली का तेल लाने के लिए ये लोग बाबू लोग के लिए। तो वहाँ पे देखते हैं कि बर्फ़ वाला मछली बन, बर्फ़ वाला मछली रहता है, ज़िंदा भी मछली रहता है, बहुत तरह का मछली रहता है। तो हमें बर्फ़ वाला मछली नहीं पसंद। एक बार हम बर्फ़ वाला मछली लाए थे, वो क्या बोलता है ना, आ, नहीं नाम नहीं याद आ रहा, तो वो वाला क्या होता है ना कि सिर्फ भूंजा हुआ ही पसंद आता है खाने में। तो हम जानबूझ के लाए थे क्योंकि बहुत सारा बहुत लोग मेरे पापा लोग बोलते थे ना कि वो मछली अच्छा नहीं होता है, लेकिन सब बहुत लोगों से सुने थे। और यहाँ पे ठेला पे ना डेली कम से कम तो दस से पंद्रह के जी ठेला पे शाम में फ्राई करके बेचता है। तो एक बार मेरी फ्रेंड ना आई थी ना, तो फ्रेंड वो ही मंगाई थी, तो हम भी खाए थे, तो अच्छा लगा था। तो वो बहुत लोग से सुने कि सिर्फ फ्राई किया हुआ ना, मतलब अच्छा लगता है। तो हम सोचे कि इसमें ग्रेवी भी बना के देखते हैं, तो ग्रेवी भी बनाए थे तो हमें ग्रेवी वाला नहीं पसंद आया, लेकिन फ्राई किया हुआ वो ना अच्छा लगा था, तो इसलिए तो वो वाला हम कभी नहीं लेते। हाँ, कभी कोई आए हुए रहेंगे मेरी फ्रेंड लोग, जो कहे जो जो भी कोई, और तभी फ्राई वाला लाएंगे, क्योंकि फ्राई अकेले अच्छा नहीं लगता है। लगता है कि दो तीन लोग रहें, ये सब तो चलो सब्जी की तरह चावल दाल सब्जी जो खा रहे हैं उसकी तरह खा लेंगे, लेकिन फ्राई किया हुआ वाला जो लगता है ना कि जब दो तीन आदमी रहते हैं तो खाने में अच्छा लगता है।
तो देखिए मेरा मछली बन चुका है, कैसा लग रहा है। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you friends, thank you.